जै मातादी आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सर्व मंगलकारी शिरी शिद्धिगनेश व्रतकथा और ये व्रतकथा इस प्रकार है एक वार शौनकादी अठासी हजार इशियों ने शास्त्र वृता सूथ जी से पूछा कि हे सूथ जी महाराज सभी कारेों की निर् पर व्यमनस्य से अलगा तथा उदासिंता से अनुपूलता कैसे मिल सकती है विद्यो पारजन वानेजे व्यपार कृशी कर्म एवन साश को द्वारा अपने शत्रू पर विजय प्राप्त करने में कैसे सफलता मिल सकती है किस देवता की पूजन से मनुश्यों को प्राप्त कर सकेंगे श्रीकिष ने कहा कि आप देवताओं में प्रथम पूजे श्री गणिजी का पूजन कीजिए उनकी पूजा से आप अपने राज्य को पा जाएंगे यह निश्चित है तब दिश्चिर के पूछने पर श्रीकिष ने उन्हें सर्व मंगलकारी श्री गड़ेश प्रत कथा की बारे में बताया और कहा कि तृप्रा सोर को मारने के लिए दिशुलधारी महादेव जी ने बत्रा सोर के विनाश करने के लिए इंद्र ने अपने पती गौदा मुने की प्राप्ती के लिए अहिलिया ने नल की प्राप्ती के लिए दवयंती ने सि के भागी हुए थे जब गरुर ने देहराज की हाथ से अमरित कलश को छीन लाने के लिए स्वर की और धावा किया था तब उसने भी गणाध्यक्ष की ही अर्चना की थी मैंने भी रुकमणी हरन करने की इक्षा से भगवान गनेश जी की अराधना किये थी उनके ही प्रसाद स मैं रुकमणी को पा गया हूँ जब संबर दानव रुकमणी के पुत्र परद्यम्न को परसूती ग्रह से ले गया तब मैंने और रुकमणी ने श्रीशिद्ध गनेश की पूजा की उसी से परताब से हम परद्यम्न को फिर से प्राप्त सक कर सके जब साम्ब को कुष्ट हो उस समय उसने अपने कुश्रोक की निवर्ति के लिए सिरीशिद्गनेश की अराधना किये थी जिससे उसे निरोकता प्राप्त होगे इसलिए हे राजन तुम यदी अपनी जय चाहते हो तो सर्मंगलकारी शिरीशिद्गनेश की शीगर अराधना करो क्योंकि गनेशी की जा करें तो वे जन जन मांतर में कभी भी धव्या का दुख नहीं झेलती गड़ेजी के पूजन करने पर विश्णु महादेव सूरे पारवती और हुताशन आदी सभी देवताइं पूजित हो जाते हैं इसमें संदे नहीं है सूरे जी कहते हैं कि हे मुनीवरो भक्ति पूरवक सर्मंगलकारी श्रीशिद गणेश का व्रत करने से सब संतुस्ठ हो जाते हैं श्री कृष्ण भगवान राजा से कहते हैं कि हे राजन इधिस्टिर इस प्रकार भगवान गणेश का पूजन करने से तुम भी संगराम में अ अपना राज्य प्राब्द कर लिया है, सुची शौणागादी मुनियों से कहते हैं कि जो मंद प्रारब्द भी हो उस पर सिद्ध दाता गड़ेश का पोजन करें तो उस मंद भागी के भी मन के विचार सब कारें सिद्ध हो जाते हैं, इस पवित्र व्याखान को जो समाहित सुनता है उसके सबी कारें सिद्ध गड़ेश की प्रसंता के से सिद्ध हो जाते हैं, हे दिश्टिर अब इस ब्रत कथा को सुनो, एक बार की बात है, एक धर्म प्रेमी दंपती भगवान गड़ेश का गुनगान करते हुए जैद शिद्ध गड़ेश, जैद शिद्ध गड जोड़कर उसके सामने आकर खड़ी हो गई और पूछने लगी कि आप किस परकार इतने सुखी प्रशन एवं स्वस्त दिखाई दे रहे हैं, मैं बहुत दुखी हूँ, कि पर मेरे दुख का निवारन का उपाय बतलाई है, तब उस दंपती ने मुस्करा कर एक दुसरे की और देखा और कहा कि हम सर्व मंगलकारी श्री शिद्गणिश व्रत कर रहे हैं, जिनके करने से सारे दुख दूर हो जाते हैं, यह सुनने पर उस लेलावती ने अनुना पुरवक पूछा कि आप बिस्तार पूरवक इस व्रत का विधान मुझे समझाएं तो बड़ी किरप पूर होने पर यह था सकती पुस्ते के दान की जाती है, इतने सरल व्रत का वर्णन सो निलावती अत्यन प्रसंद हो गई, और अगले ही बुद्वार से उसने सर्मंगलकारी श्री शिद्गणिश का व्रत का करना आरम कर दिया, देखते ही देखते हैं उसके पती जिसका चर जिस पज़े से उसके ससूर भी वहुत चिंती रहते हैं पर अंतु सर्मंगलकारी शिद्गणिश व्रत कर रखने पर उसे सुंदर पुत्र की प्राप्ती हुई जिसके होते हैं उसके घर में खुश्यों की बर्खा होने लगी और पती के कारुपार में भी उन्नती हुई औ सुबिधा संपन बंगले में रहने लगे और उसकी समाज में हर जगर पूछ परक बढ़ने लगी यह सभी लोगों से इस महानवरत का प्रभाब बताने लगी और स्वेम भी हमेसा इस तरत का पारण करते हैं गने जी के जैसे उसे संपन किया वैसे ही सभी को संपन करें जो पड़े अत्वा सुने उसके भी सभी मनों न सिद्धों इस परकाश रिशिद्ध गनेश वरत कता सम्मागत हुई